Welcome back student to the fifth lecture of set theory. यहाँ हम लोग venn diagram के बारे में बात करने वाले हैं। अब ये डायग्राम का कहाँ से यूज आ गया सेट थ्योरी में, ठीक है, वेन क्या है इसके बारे में। तो चलिए, वेन तो है वो तो मैथमेटिशियन का नाम है, तो आप समझ जाइएगा धीरे धीरे। वेन तो एक मैथमेटिशियन का नाम है। अब ये डायग्राम का क्या यूज हो गया सेट में, तो कोई भी चीज़ में डायग्राम बनाया जाता है उसको अच्छे से क्लैरिफाई करके देखने के लिए। जैसे मैं आपको एक क्रिकेट मैच का डेटा ला के रख दूँ, ठीक है, इतना बड़ा डाटा, और उसी के जगह मैं आपको एक लाइन ग्राफ बना के दिखा दूँ, तो ऑफकोर्स आपको ग्राफ देखने में अच्छा लगेगा, विजुअलाइज होगा और आपको ज़्यादा देर तक आपके माइंड में रहेगा। यही कारण है डायग्राम और ग्राफ को लाना। यहाँ भी सेम काम किया था एक दो महान, महान मैथमेटिशियन, जो एक थे वेन और एक थे यूलर, ठीक है। आप लोग यूलर का नाम तो कम से कम सुने होंगे। तो यूलर सबसे पहले क्या किए थे कि सेट को बोले थे कि पॉइंट के रूप में दिखाओ, ठीक है। फिर ब्रिटिश, ब्रिटिश के एक मैथमेटिशियन थे जॉन वेन, और उन्होंने भी ये आइडिया दिया, और फिर बाद में एक डायग्राम बन के आया, venn diagram बोला जाता है जिसको, या वेन यूलर डायग्राम भी बोला जाता है, ठीक है। तो सिंपली venn diagram क्या है, ठीक है, तो venn diagram या वेन यूलर डायग्राम जो है वो नाम से ही पता चला, डायग्राम है जो रिप्रेजेंट, रिप्रेजेंट करता है किसी को, किसी सेट को। Diagram that represents a set, ठीक है, जो रिप्रेजेंट करता है अ सेट और एनी ऑपरेशन ऑन सेट। अब ये ऑपरेशन कहाँ गया सेट पे, ठीक है, तो अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं, जैसे नंबर पे होता है ना एडिशन सब्ट्रैक्शन, वैसा ही ऑपरेशन यहाँ भी होता है, ठीक है। क्या जरूरत पड़ा ऑपरेशन का, तो ऑपरेशन सिंपली समझिए, ऑपरेशन का सेट किया जाता है सेट पे ज़्यादा से ज़्यादा सेट प्रोड्यूस करने के लिए, क्योंकि एक फाइनाइट ए रहता है। देखिए ए पे सब सेट क्यों निकाला गया, जैसे कि और सेट का जन्म हो, तो उसी तरह से ऑपरेशन भी इसीलिए कर रहे हैं कि और ज़्यादा सेट हो और बच्चे थोड़ा परेशान हो, ठीक है। नहीं ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। बहुत सारा इंपॉर्टेंट हो जाता है, सेट थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है मैथ में, अलग अलग जगह पे आप धीरे धीरे फील्ड को समझेंगे। तो चलिए समझते हैं यहाँ पे। इससे पहले कि मैं venn diagram बनाना शुरू करूँ, आपको कुछ कुछ बातों का जो मैंने बता दिया है, फिर भी आप लोगों को मैं रिवाइज कराता हूँ। यू जो है ये दिखाता है universal set. Universal set simply means वो सेट जो जिस जितने सेट का बात हो रहा है, ठीक है, उस सारे का सेट रखता हो अपने में। जैसे एग्जांपल है, अगर ए है, ए में वन टू है, बी है, बी में वन टू थ्री है, और कोई सी है, सी में वन से लेके टेन तक है, one two three four five six seven eight nine ten. तो ये जो कहलाएगा यहाँ पे, ये कहलाएगा यूनिवर्सल। क्यों यूनिवर्सल क्यों कहलाएगा? इसका भी इसमें है, इसका भी इसमें है। ये ऐसे बोल सकते हैं सी जो है कोई नेचुरल नंबर का सेट है, तो नेचुरल नंबर में ये दोनों आ ही जाएगा, तो ये हो जाएगा यूनिवर्सल। तो universal set को हम लोग यू से दिखाएंगे, और सेट थ्योरी में यहाँ पे जो ऑपरेशन करेंगे हम लोग या venn diagram से जो दिखाएंगे, तो इसको दिखाया जाएगा universal set को बाय अ रेक्टेंगल, एक रेक्टेंगल के द्वारा। जी हाँ, ठीक सुना आपने, रेक्टेंगल जो आप देखे हुए हैं ऐसा, यही रेक्टेंगल हमको दिखाएगा universal set. जितना चीज इसके अंदर में रहेगा वो universal set का होगा। यानी दस सौ चीज, अगर यहाँ पे टेन इसका बात करें तो टेन एलिमेंट्स वन से टेन तक इसके अंदर दिखा रहा है। अगर मैं इसके अंदर सी लिख दूँ, यू लिख दूँ, ओके। दूसरा बात आपको ये याद रखना है कि जो सबसेट है, ठीक है, हम लोग मेनली सबसेट का ही, सबसेट को ही दिखाएंगे। तो सबसेट है वो पॉइंट के रूप में रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। इसका universal set का ही ना सारा सबसेट है। देखिए ये सी का ये सबसेट है, ए क्या, ऑफकोर्स वन टू जो कि इसका पार्ट है, तो इसीलिए ए जो है इसका सबसेट है। बी वन टू थ्री इसका पार्ट है, इसलिए ये सबसेट है। तो सबसेट्स जो होते हैं किसके, universal set के, सबसेट्स ऑफ universal set, इसलिए तो यूनिवर्सल या सुपर सेट कहा जाता है। सबसेट ऑफ universal set वो कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, are represented in circle, in circle, ठीक है, या बाय सर्कल। और ये सर्कल कहाँ रहता है, तो विद इन रेक्टेंगल, रेक्टेंगल के अंदर, ठीक है। कहने का मतलब, कहने का मतलब ये हमारा अगर सी एक universal set है, ठीक है, हम लोग इसको यू से ही दिखाएंगे, तो वहाँ अगर ए आपको दिखाना है तो ए आप ऐसे दिखाएंगे कि ये हो गया ए, बी आपको दिखाना है तो बी भी इसी में दिखाएंगे, ठीक, और उसका नाम दिया दिया दे दिया जाएगा। अब कुछ कुछ बातें आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आ, पहला सबसेट का मतलब अगर मैं आपको थोड़ा सा और रिवाइज कर दूं कि ए ऐसे लिखा जाता है सबसेट ऑफ बी, यानी ए का जो सारा एलिमेंट है बी में है। जैसे ए है वन टू है, वन टू जो है वो बी में भी है, तो वन टू का पूरा एलिमेंट बी में है ना, इसीलिए ए जो है सबसेट है बी का, ठीक। अब देखिए एक दो चीज़, एक तो universal set टाइप में आ गया और एक और चीज़ आएगा आपका disjointset, ठीक है, जिसको मैंने टाइप्स ऑफ सेट में कवर किया हुआ है। Disjoint set simply means two set having no common element. एक तो हो गया सबसेट जिसमें कॉमन एलिमेंट रहता है, इसीलिए सबसेट बोला जाता है। एक बोला जाता है कि कोई एलिमेंट कॉमन ही नहीं है, जैसे मैं बात करूं ए ये है और बी मैं कोई ऐसा सेट बना दिया, ए है मेरे पास वन टू, यहाँ मैं रिफाइन करके गया हूँ, नया लिख रहा हूँ, और बी जो है वो है ए बी। अब वन टू और ए बी में कुछ कॉमन है ही नहीं, तो यहाँ ए बी जो कहलाएंगे वो कहलाएंगे disjointset. तो two set having no common element, जिसमें कोई कॉमन एलिमेंट नहीं रहेगा। तो इसको कैसे दिखाएंगे, तो देखिए जब भी दो सेट के बीच में दो तीन कितना भी इसमें सबसेट इसका दिखा सकता है, क्योंकि universal set में तो, अ, सब सारे सेट रहते हैं। आप चाहे दस सेट का बात करें एक साथ, दो ही सेट का बात करें, चार का बात करें, जिसका बात करें, सारा तो universal set का पार्ट होता है, ठीक है, क्योंकि universal set मतलब सारे सेट को अपने अंदर रखे हुआ है। तो इसमें आप जितना सेट को दिखाएंगे, मान लीजिए यहाँ पे दो कंडीशन लेते हैं, एक ऊपर वाला कंडीशन में ए बी, तो इस कंडीशन में ए और बी दोनों में कुछ कॉमन था, तो उसको हम लोग ऐसे इंटरसेक्टिंग सर्किल से दिखाएंगे। इंटरसेक्ट सिंपली मीन्स कि कुछ कॉमन है, और अगर कुछ कॉमन नहीं है तो इसको ऐसे दिखाएंगे, ए इधर बी इधर। जैसे यहाँ, यहाँ पे ए बी कौन है, ए है वन, बी है टू, यहाँ कौन है वन, ए और बी, यहाँ पे क्या है ए ए है, तो इसमें वन है टू है और इसमें वन टू थ्री है। तो इसमें देखिए इसमें कॉमन है ना, भले ही वन है, तो इसको अच्छा होगा अगर वन को हम बीच में लिख दें। तो ये इंटरसेक्टिंग सर्किल क्या दिखाएगा, इंटरसेक्टिंग सर्किल दिखाएगा कि जो एलिमेंट्स है वो कॉमन है, एलिमेंट्स आर कॉमन। और नॉन इंटरसेक्टिंग क्या दिखाएगा, नॉन इंटरसेक्टिंग दिखाएगा कि एलिमेंट्स आर नॉट कॉमन। ये दिखा रहा है non intersecting circle. Non intersecting circle simply means कि no elements are common circles.
No elements are common, okay, जिसको हम disjointset भी बोलते हैं। ओके, अब एक सेट अगर दूसरे का पार्ट है तब तो उसके अंदर में ही लिख लीजिए, ठीक है, जैसे ए और बी दोनों एक दूसरे का पार्ट ही है तब तो ऐसे लिखेंगे ए is subset of B, ठीक है, A is subset of B. यहाँ ए बी जैसे था तो उसमें भी ए बी लिख सकते हैं, ए जो अंदर रहेगा तो सबसेट और बी यहाँ। अब जरूरी नहीं है कि ए और बी हमेशा सबसेट ही हो, इंटरसेक्ट भी। जैसे मैं बालू, बोलूँ कि ए जो है वो है वन टू थ्री मान लीजिए, और बी जो है बी यहाँ पे मैं बार बार सेट चेंज कर रहा हूँ और उस हिसाब से एग्जांपल भी दे रहा हूँ, तो आप उस पर ध्यान रखिएगा। और बी जो है हमारा ए बी है और वन टू है, तो यहाँ पे देखिए वन टू एलिमेंट कॉमन है, पर ये दोनों क्या है, ये दोनों सबसेट है एक दूसरे के, नहीं कोई सबसेट नहीं है, इसमें वन टू थ्री है, इसमें वन टू ही है, ठीक है, वन टू ही है, सब सारा नहीं है इसका, जो आप इसको सबसेट बोल दीजिएगा कि बी सबसेट है, तो सबसेट तब कहलाता है जब सारा एलिमेंट किसी दूसरे में प्रेजेंट है, और यहाँ नहीं है तो वो किस जो है वो इंटरसेक्टिंग का है, सबसेट और इंटरसेक्टिंग दोनों अलग अलग केस है, ठीक है। तो चलिए मुझे उम्मीद है आप ये समझ गए होंगे। अब हम लोग बात करते हैं ऑपरेशन पे, जहाँ पे और अच्छे से हम लोगों को रिप्रेजेंटेशन समझ में आए। लेट्स कंटिन्यू। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं कि ऑपरेशन सेट पे, और अभी हम लोग मेन दो ही सेट लेंगे, ठीक है, उसी पे ऑपरेशन करके देखेंगे। अब जैसे ऑपरेशन होता है सिंपली नंबर पे एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन, वैसा ही इस पे भी होने वाला है। यहाँ पर भी उसी तरह से है, बस नाम अलग अलग है। पहला जो है वो कहा जाता है यूनियन ऑफ सेट, ठीक है। यूनियन मतलब क्या होता है आप समझिए, यूनियन का मतलब होता है दो या दो चीज़ जब मिल जाता है उसी को यूनियन बोलते हैं। दो या दो से ज़्यादा चीज़ भी, जैसे आप यूनियन ग्रुप समझे होंगे, यूनियन ग्रुप सुने होंगे, जिसमें बहुत सारे जो मैन होते हैं, आदमी होते हैं, वो मिले हुए रहते हैं। तो यहाँ पे भी यूनियन सेट्स का है, दो या दो से ज़्यादा सेट्स का है। जैसे हमारे पास मान लीजिए एक सेट है और वो सेट है वन टू, उसमें एलिमेंट है वन टू, और कोई सेट बी है जो इसमें है ए बी सी वन भी है, मान लीजिए ये दो सेट है, इस दोनों का यूनियन करेंगे। अब यूनियन का एक अपना सिंबल होता है, यूनियन जैसे नाम है यू है तो यू यहाँ लगाते हैं, क्या लगाते हैं यू, ठीक। तो ऊपर की तरफ जो यू है उसी को हम लोग यूनियन बोलते हैं। तो ए यूनियन बी, इसको क्या पढ़ेंगे ए यूनियन बी, वो क्या हो जाएगा, वो सारा एलिमेंट, वो सेट ऑफ ऑल एलिमेंट जो ए में भी है और बी में भी है, ठीक है, ए और बी दोनों, या तो ए में है या तो बी में है। तो वन टू, अब वन इसमें भी है तो हम उसको फिर से नहीं लेंगे, वन हो ही गया सेट में, तो रिपीटेशन का कोई वैल्यू है नहीं, तो one two A B C. Of course आप ऑर्डर कोई मेंटेन कर सकते हैं, ऑर्डर का कोई इंपॉर्टेंस होता नहीं है सेट में। तो ये जो हो गया हमारा क्या हो गया, ये यूनियन हो गया ए और बी सेट का। ऑफकोर्स तीन सेट होता तो तीनों सेट का जितना एलिमेंट है सब कंबाइंड हो जाता। तो यूनियन सिंपली क्या कहता है कि set of all those element, ठीक है, जो या तो सेट ए में है या बी में है। तो set of all those element which either belongs to A और B, all those elements which either belongs, जो या तो बिलोंग करते हैं यानी है ए में, यानी फर्स्ट सेट में, सेकंड सेट में या और भी कई सेट में, बिलोंग्स टू सेट ए और बी।
तो ये हो गया यूनियन, ठीक। अब इसको हम लोग अगर रोस्टर फॉर्म में लिखना है, ये तो इसका हो गया रोस्टर फॉर्म। अब अगर हमको इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, तो ऐसे लिखेंगे A union B equal to, उसमें कैसे प्रॉपर्टी डिस्क्राइब करते हैं तो हम लोग बोलेंगे set of all x such that x जो होगा वो बिलोंग करेगा ए को भी और एक्स जो है वो बिलोंग करेगा बी को भी, ठीक। और अगर हम ये बोलते हैं, ऐसे उल्टा भी बोल सकते हैं इसका कि एक्स अगर बिलोंग कर रहा है ए यूनियन बी का, ए यूनियन बी को, इसका क्या मतलब है, अगर एक्स कोई एलिमेंट है, मान लीजिए जैसे वन ही है, वन कोई एलिमेंट है जो ए यूनियन बी दोनों का बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब है कि एक्स ए को भी बिलोंग कर रहा है, ठीक है, एक्स ए को बिलोंग कर रहा है या एक्स बी को बिलोंग कर रहा है। जरूरी नहीं है कि दोनों को बिलोंग करे। जैसे एग्जाम्पल ए, ए बिलोंग कर रहा है यहाँ ए यूनियन बी को, लेकिन ए क्या, A small A small A small A क्या कैपिटल ए से बिलोंग कर रहा है, कैपिटल ए सेट को दिखा रहा है तो नहीं, लेकिन बी से बिलोंग कर रहा है, तो इसीलिए या तो ए से बिलोंग करते रहेगा या तो बी। एंड यहाँ नहीं लगाएंगे, एंड का अपना इंपॉर्टेंस है। अब ये तो हो गया किसके बारे में, यूनियन के बारे में, यूनियन एक ऑपरेशन है। अब क्वेश्चन करेंगे तो और आपको क्लियर होगा। दूसरा जो है वो है इंटरसेक्शन। तो इंटरसेक्शन के बारे में जस्ट थोड़ा हम लोग अभी देखे भी थे disjointset में। तो इंटरसेक्शन ऑफ सेट्स, अब इंटरसेक्शन का क्या मतलब है, तो इंटरसेक्शन कब होता है, आप जैसे दो लाइन का इंटरसेक्शन कम से कम आप सुने होंगे और पढ़े होंगे, तो दो लाइन इंटरसेक्ट करता है मतलब उन दोनों बीच में एक कॉमन पॉइंट आता है, वहाँ पे वो इंटरसेक्ट करता है। उसी तरह से यहाँ भी इंटरसेक्शन का मतलब है कि अगर हमारे पास कोई दो सेट है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे वन टू है या वन टू थ्री है एक सेट, और कोई बी सेट है जिसमें हमारे पास है वही ए बी सी है, वन है और टू है, ये दोनों सेट है। इस दोनों में जो कॉमन होगा, जैसे यहाँ इंटरसेक्शन में एक कॉमन पॉइंट होता है, उसी तरह से इस दोनों में कॉमन जो होगा, या ऐसे बोल सकते हैं कि वो एलिमेंट जो ए और बी दोनों में हो। यहाँ ये नहीं बोल रहा था दोनों में है, ये बोल रहा था या तो ए में हो या तो बी में हो, यानी ए में भी हो सकता है या बी में, दोनों सब एक साथ जो हो गए वो हो गया ए यूनियन बी। इंटरसेक्शन जो है वो बोलता है या तो ए में हो और बी में हो, दोनों में हो। यहाँ पे या का आइदर का कंडीशन नहीं आता, यहाँ पे बोथ का कंडीशन आता है, मतलब ए में भी होना चाहिए और बी में भी। जैसे मैं बात करूँ वन का, ए में भी है बी में भी है, तो इसका मतलब है कि ये दोनों कॉमन है तो इंटरसेक्शन में आएगा, ठीक है। इंटरसेक्शन के लिए अपना सिंबल है, यहाँ पे जो हम इंटरसेक्शन में है वो यूनियन का जस्ट उल्टा लिखा जाता है, तो इसको हम यू के उल्टा लिखेंगे, यानी इन्वर्टेड यू। तो इन्वर्टेड यू ये सिंबल है किसका, इंटरसेक्शन का। तो ए इन्वर्टेड यू जो होगा वो कैसे हम लोग लिखेंगे, वो एलिमेंट जो ए और बी दोनों को बिलोंग कर रहे हैं। तो ए और बी को सिर्फ वन है जो दोनों को बिलोंग कर रहा है और टू है जो दोनों को बिलोंग कर रहा है। थ्री ए को तो बिलोंग कर रहा है लेकिन बी को नहीं बिलोंग कर रहा है। तो इसको कैसे लिखेंगे, अगर डेफिनेशन लिखना चाहे तो डेफिनेशन यही जो लिखे हैं उसको लिख दिए, set of all those element जो बिलोंग कर रहे हैं ए को भी और बी को भी, set of all those elements, वो सारे एलिमेंट्स का सेट, ये एक new set which belongs to A and B both, which belongs, तो ऑफकोर्स तीन सेट भी हो सकता था, यहाँ दो का ही हम लोग मेन बात करते हैं, which belongs to set both set A and B.
तो ये हो गया इंटरसेक्शन का कंसेप्ट। इसको हम लोग, ये तो हुआ किस फॉर्म में, तो ये तो फॉर्म हुआ इसका रोस्टर फॉर्म। अगर टेबुलर फॉर्म लिखना चाहे तो, सॉरी अगर सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना चाहे तो, तो वहाँ पे अगेन उसका प्रॉपर्टी डिस्क्राइब करते हैं, तो set of all x such that x belongs to R, x R को बिलोंग करेगा। और यहाँ पे एक्स कैसा होने वाला है, तो एक्स ए को भी बिलोंग करेगा एंड एक्स बी को भी बिलोंग करेगा। यहाँ वहाँ और का कंडीशन था, मतलब या तो ए को बिलोंग करेगा या तो बी। यहाँ पे क्या है, एंड का कंडीशन है, एंड मतलब दोनों को बिलोंग कर रहा है, ठीक है, ए को भी और बी को भी, मतलब दो सेट का अगर बात हो रहा है, वो सेट ए और बी यहाँ मैंने लिखा है, वहाँ कुछ हो सकता है, क्यू भी हो सकता है, एस भी हो सकता है, तो वो दोनों को बिलोंग करना पड़ेगा तभी वो इंटरसेक्शन में आएगा, ठीक। अब चलिए एक और चीज़, यहीं से एक निकल के आता है कंसेप्ट disjointset का, जो हम लोग बात किए थे। disjointset तो हम लोग वैसे जानते हैं कि वैसा सेट जिसमें कोई कॉमन एलिमेंट ना हो। तो यहाँ पे भी तो बात किसका हो रहा है कि वो एलिमेंट जो कॉमन हो, यानी दोनों में हो, दोनों में हो तो वही तो कॉमन होंगे। तो यहाँ पे ये कंसेप्ट आता है disjointset का। ऑफकोर्स हम लोग इसको सेकंड लेक्चर में ही पढ़ चुके हैं टाइप्स ऑफ सेट में, फिर भी यहाँ पे एक बार इंटरसेक्शन के टर्म में लिख ले। तो disjointset जो होगा वो कैसे एक्सप्लेन करेंगे कि अगर इंटरसेक्शन किसी दो सेट का एम्प्टी है या नल है या वॉइड है, तो if intersection of any two set, यानी टू और मोर भी हो सकता है, टू और more set, intersection of any two set is null, यानी खाली है, कुछ नहीं आ रहा है, तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा disjointset. जैसे एग्जांपल में ए है, ए कोई सेट है जिसमें वन टू थ्री है और बी एक सेट है जिसमें ए बी सी है, तो इसमें ए और बी का अगर हम इंटरसेक्शन निकालें तो कोई ऐसा एलिमेंट नहीं है जो इसमें भी और इसमें भी, ठीक है। तो ये क्या देगा हमको, एक फाई देगा, फाई मतलब एम्प्टी एलिमेंट देगा। तो ये जो है ये सेट कैसा हो गया, ये हो गया disjointset. ए और बी का टुगेदर हम लोग क्या बोल देंगे, disjointset. अगेन अगर x बिलोंग कर रहा है, यहाँ पे एक चीज़ लिख लीजिए, अगर x बिलोंग कर रहा है, कोई एलिमेंट x है, जैसे यहाँ वन है, वन बिलोंग कर रहा है a इंटरसेक्शन b को, इसका मतलब है यहाँ पे इंप्लाइज साइन है, इंप्लाइज का, इसका मतलब है कि x a को भी बिलोंग कर रहा है और x b को भी बिलोंग कर रहा है, मतलब दोनों को बिलोंग कर रहा है। ऐसा नहीं है यूनियन में था कि या तो a को या तो b को, पर यहाँ पे दोनों को बिलोंग करना पड़ेगा, ठीक। अब देखिए हम लोग नेक्स्ट जो है वो बात करते हैं डिफरेंस पे, ये एक तरह से एडिशन की तरह हो गया। अब हम लोग बात करते हैं किस पे, डिफरेंस ऑफ टू सेट पे। ओके, एक और चीज़ डिफरेंस को समझने से पहले हम लोग एक उसका venn diagram देख लेते हैं, किसका, यूनियन का और इंटरसेक्शन का। तो यूनियन में क्या होता है, ए और दोनों दोनों मिल जाता है। जैसे ए एक सेट है, उसको मैं सर्कल से दिखाऊंगा, बी एक सेट है तो उसको भी सर्कल से दिखाऊंगा, और ए यूनियन बी का मतलब है कि ये पूरे को आपको ये क्या हो गया, ये पूरा universal set है। universal set मतलब सारे सेट, जैसे यहाँ पे मान लीजिए नेचुरल नंबर या अल्फाबेट दोनों मिलके जो था यूनिवर्सल था यहाँ पे। अब ए यूनियन बी इसको अगर हमको venn diagram में दिखाना है कैसे दिखाएंगे, तो जो चीज़ दिखाना रहता है जैसे ए यूनियन बी, तो ए यूनियन बी मतलब क्या, ए में भी और बी में भी, मतलब इस पूरे को आप थोड़ा सा स्केच कर देंगे, डार्क बना देंगे थोड़ा सा पेंसिल से, तो ये क्या दिखा रहा है, ए यूनियन बी का, मतलब ए का भी पूरा बी का भी पूरा। उसी तरह से अगर इंटरसेक्शन को दिखाना हो, दोनों इंटरसेक्शन मतलब जो दोनों में हो, तो दोनों में देखिए इसमें से कौन ऐसा रीजन है जो दोनों में है, तो ऑफकोर्स ये वाला, ये वाला पोर्शन इस सर्कल का भी है और इस सर्कल का भी। ये अगर सेट ए है, ये सेट बी है, तो इस सर्कल का भी है, इस सर्कल का भी है, तो ये जो पोर्शन हो जाएगा ये, ये क्या हो गया, इंटरसेक्शन, ए इंटरसेक्शन बी। ये दोनों का रिप्रेजेंटेशन था। disjointset में मैंने आपको बताया था disjointset में कोई रहता नहीं है, तो अगर ए इंटरसेक्शन बी अगर फाइव हो, मतलब ये बीच वाला पोर्शन है ही नहीं, बीच वाला पोर्शन कब नहीं होगा, जब ए अलग हो बी अलग हो। तो ये हो गया किसका कंडीशन, ये हो गया disjointset का कंडीशन। तो तीनों का venn diagram भी हम लोग देख लिए, ये क्या है venn diagram. अब आगे धीरे धीरे करेंगे डिफरेंस, तो वहाँ भी venn diagram हम लोग देखते जाएंगे। चलिए बात करते हैं तीसरे ऑपरेशन पे, जो कि है difference of set. अब देखिए difference of set यहाँ पे आप लोग जानते हैं, घटाना तो जानते हैं वैसा ही है, पर आपको मैं एकदम बेसिक वाले सब्ट्रैक्शन पे ले जाता हूँ, जब आप बचपन में सीखे होंगे डिफरेंस वैसे। जैसे मान लीजिए आपको घटाना आता था फोर माइनस टू, तो आप कैसे करते थे बचपन में, अगर आपको याद हो हम लोग तो ऐसे ही सीखे थे, वन टू थ्री फोर कर लेते थे और इसमें वन टू कर लेते थे। अब इसमें से बोलते थे, हम लोग को ये सिखाया गया था कि इसमें चार डंडी है और इसमें दो डंडी छीनना है, तो हम लोग एक डंडी हटा देते, एक डंडी हटा दिए थे, तो बचता कितना था, ये दोनों डंडी, ये दोनों डंडी को खा गया और ये खा गया, तो बचा कितना हमारे पास, दो। सेम चीज़ difference of set में भी आपको अप्लाई करना है, इतना ही बेसिक चीज़ कि अगर हम डिफरेंस निकाल रहे हैं, साइन तो वही होगा, तो हमको एक सेट मिलेगा जो कि ए माइनस बी भी हो सकता है और बी माइनस ए भी, तो उसका भी बात कर लेते हैं। जिसमें यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फोर माइनस टू हम लोग जानते हैं दो डंडी बचा मतलब दो बचा, ठीक है। पहले फोर है तो फोर डंडी बना लिए, दो है दो डंडी बना लिए, माइनस साइन दे दिए और दो डंडी दो डंडी को खा गया, हम लोग ये समझते थे, ठीक। अब समझिए कि ये जो ए माइनस बी था, ये अगर ए हो ये बी हो, तो ए माइनस बी था, इसमें किसका पार्ट बचा, क्या बी का बचा? नहीं, बी तो सब खत्म हो गया ए को खत्म करने में, तो बचा किसका पार्ट, सिर्फ ए का। ए में जो चार डंडी था उसी में से दो डंडी अभी बचा हुआ है ना, बी का जो डंडी था वो तो खत्म हो गया इसको मारने में। तो वैसे ही जो सेट ए माइनस बी है वो क्या दिखाता है, वो दिखाता है the set A minus B is a set, वो एक सेट है ऑफ ऑल दोज एलिमेंट, वो सारे एलिमेंट का जो कि ए को के तो होंगे लेकिन बी के नहीं होंगे, क्योंकि बी पहले ही ए वाले को खा गया होगा। आपको एग्जांपल से, और अगर आपको ये नहीं समझ में आया, वैसे बहुत हेल्पफुल है, अगर नहीं समझ आया तो एग्जांपल से भी हम समझते हैं। ऑल दोज एलिमेंट्स, वो सारे एलिमेंट्स का जो बिलोंग नहीं करते हैं, which don't belong to B, B जो नहीं बिलोंग करते हैं किसको, बी को। जैसे अगर हम लोग बात करें, ठीक है, पहले इसको सिंपली में ले लेते हैं, ए है हमारे पास कोई एलिमेंट जिसमें है टू थ्री फाइव सिक्स सेवन, ठीक है, बी है कोई एलिमेंट, हाँ बार बार वन टू थ्री लेते लेते परेशान हो गए, तो एक बार आपके लिए बता लिया, एक इसमें है three five seven nine eleven thirteen, ठीक, अब हमको क्या करना है, ए माइनस बी। अगेन आप ए माइनस बी यानी डिफरेंस को और इंटरसेक्शन को दोनों को कंबाइन नहीं कीजिएगा, दोनों अलग अलग चीज़ है। वो डिफरेंस दिखाता है कुछ अलग चीज़ और इंटरसेक्शन दिखाता है दोनों कॉमन वाला। तो डिफरेंस ए माइनस बी करेंगे, मतलब देखिए ए माइनस बी का मतलब तो हम डिफरेंस निकालेंगे तो वो सारा एलिमेंट पहले तो जो जो होगा इसको वो खा जाएगा। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको बता दूं, थ्री थ्री को यहाँ खा जाएगा, फाइव फाइव को खा जाएगा, ठीक है, और सेवन सेवन को खा जाएगा। अब इधर ए में क्या बचा, ए में बचा सिर्फ टू, ठीक है, और बचा सिक्स, ठीक है, टू और सिक्स बचा, और इधर जो बचा नाइन इलेवन थर्टीन। तो हमको वो नहीं लेना, बी वाला लेना ही नहीं है, समझिए बी वाला खत्म, ए माइनस बी है ना तो बी वाला लेना ही नहीं है, बी वाला माइनस हो गया, बी वाला माइनस हो गया, ठीक है। तो बचा कौन ए में खत्म करने के बाद, तो सिर्फ दो बचा और छः बचा, तो यही हो गया हमारा डिफरेंस आ गया, ठीक है, ए माइनस बी। तो यही सिंपल मतलब है कि ए से तो बिलोंग करेगा लेकिन बी से बिलोंग नहीं करेगा। पहले बी वाला के पास जितना कैपेसिटी होगा उतना मार देगा, फिर जो बचा सो हो गया। अब अगर इसी में बी माइनस ए निकालना रहता तब बी माइनस ए मतलब सिंपली कि जो एलिमेंट्स होगा, elements in set A minus B, ये भी होगा एक सेट ही, ऑफकोर्स डिफरेंस हो और यूनियन हो इंटरसेक्शन हो, सब एक सेट ही देता है, यानी कलेक्शन ही देता है। Elements in set B minus A will not belong to A, वो नहीं बिलोंग करेगा किसको, ए को, क्योंकि ए तो घट गया, ये तो माइनस बी मतलब क्या, ए माइनस हो गया, ए हट गया। तो देखिए इस ये कौन कौन को काट सकता है, टू है ही नहीं इसमें, तो इसमें क्या हो गया, थ्री है ही नहीं, आ, थ्री है, थ्री को थ्री काट दिया, फाइव को फाइव काट दिया, सेवन को सेवन काट दिया, तो बचा कौन इसके पास, तो बी में बचा कौन कौन, एक में एक बचा इसके पास नाइन, ठीक है, थ्री तो कट गया, फाइव भी कट गया और सेवन भी कट गया, तो एक बचा नाइन, एक बचा इलेवन, एक बचा थर्टीन। तो बी में वो सारे एलिमेंट जो ए को छोड़ के है, बी में वो सारे एलिमेंट जो ए को छोड़ के है, तो ऑल those element, इसको आप ऐसे भी याद रखिए, बी माइनस ए मतलब all those element in B which does not belong to या which do not belongs to, elements कर दिए, which do not belong to A, जो नहीं बिलोंग करते हैं किसको, ए को, ठीक है। वैसे इसको अगर हमको डिफाइन करना हो तो all those element A minus B मतलब ऑल दोज एलिमेंट जो ए में हो, इन ए, जो नहीं बिलोंग करता है किससे, बी से, which do not belongs to B. तो ये हो गया किसको, ए माइनस बी और बी माइनस ए के बारे में, ठीक है। अब इसी डिफरेंस से एक और आता है symmetric डिफरेंस, ठीक है, और इसका ऑफकोर्स हम लोग venn diagram में कैसे दिखाएंगे, तो देखिए ये अगर हमारे पास ए है, ये हमारे पास यूनियन है, universal set है, universal set को हम लोग ऐसे दिखाते हैं रेक्टेंगल से। अब ये है ए, ये क्या है बी, ठीक। अब अगर ए माइनस बी का बात कर रहे हैं तो देखिए ये पूरा सेट अभी क्या दिखा रहा है, ये पूरा सेट जो है यहाँ तक, ये पूरा सेट है ए। अब इसमें से बी वाला को हटा लेना है, मतलब बी वाला जितना पार्ट होगा, बी वाला कितना पार्ट होगा, जितना यहाँ इंटरसेक्ट करा है उसी वही उतना ही ना होगा उसमें। बी वाला इसमें ए में कितना दूर है, इतना दूर, तो इसको हटा लीजिए, बाकी जो बचा वो क्या बचा, A minus B. A minus B क्या कहता है कि वो सारा एलिमेंट जो ए में हो लेकिन बी में नहीं हो, ठीक है। तो बी वाला तो इस बीच में जो है, बीच वाला जो रहता है इंटरसेक्शन, वो तो ए में भी रहता है बी में भी ना, तो उसको भी हटाना पड़ेगा, तो ये होगा ए माइनस बी। अगर बी माइनस ए को दिखाना है तो, तो बी माइनस ए को क्या करना पड़ेगा, यानी बी को बिलोंग करेगा ए को नहीं। अब ए को तो इस ये पूरा बिलोंग कर रहा है ए को, ठीक है, तो इसको हटा दीजिए, बाकी जो बचा वो क्या हो गया, ये हो गया बी माइनस ए और ये हो गया ए माइनस बी। तो इसको हम venn diagram से समझ गए, ठीक है। venn diagram में सिंपली करते हैं कि जो चीज़ को दिखाना रहता है उसको थोड़ा सा सेड कर देते हैं, हिंदी में बोले तो छायांकित कर देते हैं। अब आइए एक आता है कंसेप्ट सिमेट्रिक डिफरेंस का। ये वैसे एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है और उतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, फिर भी एडवांस लेवल के सेट को क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जरूरी है। Symmetric difference of two set, दो ही सेट पे बात करेंगे। अभी सिमेट्रिक डिफरेंस क्या है? सिमेट्रिक डिफरेंस सिंपली जो है वो क्या है, सिमेट्रिक डिफरेंस दिखाता है यूनियन। हम बोलेंगे डिफरेंस है यूनियन, हाँ यूनियन ही दिखाता है, लेकिन दो अलग अलग डिफरेंस का। जैसे इसको हम लोग ऐसे एक्सप्लेन करेंगे, यूनियन ऑफ डिफरेंस मतलब डिफरेंस का यूनियन। आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा पर समझिए, इसको मैं पहले लिख ही देता हूँ। ए माइनस बी हम लोग निकाले थे ऊपर जैसे, और उसका यूनियन कर देंगे बी माइनस ए से, तो ये जो हो जाता है इसी को बोलते हैं सिमेट्रिक। मतलब सिमेट्री का क्या मतलब होता है, दोनों तरफ से। अगर जैसे आप सिमेट्री पढ़े होंगे बचपन में कि एक तरफ से अगर कोई चीज़ जैसा दिख रहा है वैसे ही उधर से भी दिखना चाहिए। जैसे इसको मैं बीच बीच से काट दूंगा तो इधर भी वैसा ही पार्ट रहेगा और इधर भी वैसा ही। तो वही चीज़ है कि ए माइनस बी और बी माइनस ए दोनों को जोड़ दीजिए तो वो हो जाएगा क्या, वो हो जाएगा सिमेट्रिक डिफरेंस। इसको ट्रायंगल के रूप में दिखाता है, ए ट्रायंगल बी, ये दिखाता है सिमेट्रिक डिफरेंस, ठीक है। पर ये आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं अगेन बोल रहा हूँ, ठीक है। ये सिंपली दिखाता है सारे x such that x belong to A union B। जैसे एग्जांपल लेना चाहे तो ए माइनस बी ऊपर से हमारे पास क्या निकला था, तो ए माइनस बी हमको निकला था, अगर आप देखना चाहे तो ए माइनस बी, बी निकला था टू और सिक्स, ठीक है। क्या निकला था, टू और सिक्स। और बी माइनस ए जो आया था ऊपर में वो देखिए बी माइनस ए जो आया था वो नाइन इलेवन थर्टीन आया था। तो इस दोनों का यूनियन, ठीक है, मैं उसी दो सेट का बात कर रहा हूँ, तो नाइन इलेवन थर्टीन, तो इस दोनों का यूनियन अगर करें यानी ए और बी ट्रायंगल, यहाँ पे ये ए और ट्रायंगल बी है, मतलब ए माइनस बी और बी माइनस ए दोनों को कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, इस दोनों का यूनियन, यानी टू फोर और क्या हो गया क्या, टू फोर नाइन, ठीक है, इलेवन थर्टीन, तो इस दोनों का यूनियन, ठीक है। अब ये इसको venn diagram में कैसे दिखाएंगे, तो देखिए सिंपल है, venn diagram में इसको ए माइनस बी हम ये रिप्रेजेंट करना सीखे थे, हाँ सीखे थे। ए माइनस बी अगर ये दो सेट है, एक है ए और एक है बी, तो ए माइनस बी जो सिर्फ ए में है, ठीक है, बी वाला नहीं, बी माइनस ए सिर्फ ये, और ये ऐसे इंटरसेक्शन है यहाँ पे, ऐसा नहीं इंटरसेक्शन नहीं है, इंटरसेक्शन बी माइनस ए ये, इसी दोनों को सेट कर दीजिए, यही तो यूनियन है। तो ये दोनों को सिर्फ ये रीजन को छोड़ दीजिए, ये रीजन को छोड़ के और जब हुआ वो क्या हो गया, वो दिखाया ए माइनस बी और यूनियन बी माइनस ए, ठीक। तो ये क्या हो गया सिमेट्रिक डिफरेंस का बात। अब बात हो गया एडिशन का, सब्ट्रैक्शन का हो ही गया लगभग लगभग वैसे ही कॉमन लैंग्वेज में। मल्टीप्लिकेशन का भी देख लेते हैं। तो चलिए बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन को, जिसको सेट में हम लोग जानते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट के नाम से। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट जो कि हमारा फिफ्थ ऑपरेशन है, कार्टेशियन प्रोडक्ट। अगेन अब ये कार्टेशियन प्रोडक्ट नाम तो सुना रहा है प्रोडक्ट, लेकिन थोड़ा सा इसका थोड़ा सा काम अलग है। कार्टेशियन प्रोडक्ट को समझने से पहले आपको थोड़ा सा कंसेप्ट लेना पड़ेगा ordered pair में, ये आपको बहुत काम पड़ेगा। अगला चैप्टर जो हमारा रिलेशन और फंक्शन, तो उसमें रिलेशन पूरा रिलेशन और फंक्शन में ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बोलिए तो इसी टॉपिक को लेके हुए पूरा घींचे हुआ है वो टॉपिक, तो इसीलिए आपको कार्टेशियन प्रोडक्ट समझना समझना है और उसके लिए पहले समझना है ordered pair. तो वैसे मैं डेफिनेशन यही लिख दे रहा हूँ, set of all ordered pair, set of all ordered pair, ordered pair from given set, from given set. और ये ordered pair क्या है इसको समझते हैं। अब ordered pair तो आप एक बार पढ़ चुके हैं कहाँ पे, कार्टेशियन प्लेन में, यानी ग्राफ में। ग्राफ में याद है आपको टू थ्री इसको रिप्रेजेंट करते थे, थ्री फोर, तो हाँ वैसा ही चीज़ है। और यहाँ पे ऑर्डर का मतलब होता था टू थ्री अलग था, थ्री टू अलग था, सेम चीज़ यहाँ भी है। ये ordered pair क्या है, तो ordered pair सिंपली पेयर है, किस चीज़ का, पेयर्स ऑफ टू ऑब्जेक्ट, दो ऑब्जेक्ट पेयर्स, हम पेयर्स कर दीजिए, किसी दो ऑब्जेक्ट का पेयर्स है, ठीक, यानी एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, बहुत सारा हो सकता है पेयर्स, ठीक है। किसमें, इन फिक्स्ड सीक्वेंस या ऑर्डर, इन फिक्स्ड ऑर्डर, ठीक। जैसे एग्जांपल लूँ, मेरे पास सेट है ए, उसमें है वन और टू, मेरे पास सेट है बी, इसमें है ए और बी, तो ordered pair इसका जो बनता है, आपको डिटेल में मैं बोल रहा हूँ, फिर से रिलेशन में मिलेगा, पर अभी समझ लीजिए। तो इसमें जो आपको ऑर्डर मिलेगा, ordered pair का मैं बात कर रहा हूँ, तो वो ordered pair सेट नहीं होता, ordered pair सेट नहीं होता। अभी तक हम जो बात किए थे यूनियन, वो भी आपको एक सेट देता था, वो ऐसा सेट था जिसमें जो दो सेट थे उस दोनों का मिल के था। जो इंटरसेक्शन था उसमें वो भी एक तरह का सेट था। जो हम लोग अभी डिफरेंस किए वो भी एक सेट है, लेकिन जो हम लोग अभी प्रोडक्ट निकालने वाले हैं उसमें जो ordered pair है वो एक सेट नहीं होगा। इसमें हम लोग ऐसे दिखाएंगे वन और ए के साथ ले लेंगे, फिर वन को बी के साथ, आप अल्जेब्रिक ऑपरेशन किए होगे ना उसी तरह से है। फिर टू को ले लेंगे एक बार ए के साथ और टू को ले लेंगे एक बार बी के साथ, तो ये बन गया आपका क्या ऑर्डर। इसी पूरे को आप सेट कर दीजिए, इस सब का सेट, तो वो हो जाएगा क्या कार्टेशियन प्रोडक्ट। जैसे ये अगर ए था ये बी था, तो इसको ए क्रॉस बी दिखाएंगे, यानी ए मल्टीप्लाइड बाय बी, वो क्या हो जाएगा, वो एक सेट है। कार्टेशियन प्रोडक्ट एक सेट है, ordered pair एक सेट नहीं है। वो किसका कलेक्शन है, सारे ordered pair का। वही ना बोला था set of all ordered pair, set मतलब कलेक्शन, तो collection of all ordered pair from a given set. जैसे वन ए है, वन बी है, फिर टू ए है, टू बी है। तो आप तो बोले हैं कि ऑर्डर का कोई मतलब नहीं, ऑर्डर का बहुत मतलब होता है इसमें। तो क्या ए वन भी ordered pair है? ऑफ कोर्स है, लेकिन वो आ जाएगा बी ए में, बी क्रॉस ए में। बी क्रॉस ए में क्या करेंगे, पहले बी का एलिमेंट लेंगे, जैसे यहाँ ए, और उसके बाद ए का लेंगे, तो ए वन, ठीक है, फिर ए के साथ टू, फिर बी के साथ वन और बी के साथ टू। ये आपको और डिटेल में बताया जाएगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ कहाँ पे, तो जो रिलेशन है वहाँ पे। अभी मैं एक थोड़ा सा फील दे दिया कि प्रोडक्ट भी होता है ऑपरेशन में। अब आते हैं हम लोग हमारे जो नेक्स्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, क्या चीज़ है कॉम्प्लीमेंट। तो चलिए पढ़ते हैं कॉम्प्लीमेंट की तरफ, जो कि हमारा छठा ऑपरेशन है। तो complement of a set, देखिए कॉम्प्लीमेंट सेट का जो होता है वो उस सेट को छोड़ के जितना बचा उसको बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, जिसको हम लोग दिखाते हैं ए डैश से या ए के ऊपर सी लिख के कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट दिखाता है वो सारा सेट ले लो, जैसे नेचुरल नंबर हम ले रहे हैं एक universal set, ये क्या है यहाँ हमारा universal set. तो इस universal set और हमारा एक सेट है ए, वो सेट में सिर्फ one two three four five, five है। तो जो कॉम्प्लीमेंट है वो बतलाता है universal set में जो है, यानी नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर में से ए घटा दो, ठीक है, तो जो तुम्हारे पास आएगा, ये एक तरह से डिफरेंस ही हो गया, तो वो जो आएगा वो हो गया क्या तुम्हारे पास कॉम्प्लीमेंट ए का, ठीक है, जिसको हम ए डैश से दिखाएंगे। मतलब universal set में से अगर वो गिवन सेट को घटा दो तो तुमको आएगा ए कॉम्प्लीमेंट या ए एस, यानी 1 2 3 4 5 को छोड़ दो, उसके बाद ले लो 6 7 8 9 करके इन्फिनिटी तक चले जाओ, वो हो गया तुम्हारा क्या कॉम्प्लीमेंट ऑफ गिवन सेट। जैसे हम लोग universal set अगर एक छोटा ले, ठीक है, जैसे मान लीजिए हमारा universal set जो है तत्काल के लिए मैं ले रहा हूँ एक 1 2 3 4 करते करते ही हमारा 10 तक है, ठीक है, और हमारा ए जो है वो है 5 तक, 1 2 3 4 5, तो हमारा जो ए कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा या ए सी लिख सकते हैं, वो क्या आ जाएगा 5 तक छोड़ दो, 6 7 8 9 10, ये हो गया क्या ए कॉम्प्लीमेंट हमारा, ठीक है। तो आप कॉम्प्लीमेंट भी अच्छे से समझ गए हैं, ठीक। अब देखिए इसको आप आराम से कैसे रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, ठीक, तो रिप्रेजेंट करेंगे इसको, हमारे पास कोई सेट है, ये एक ही सेट पे भी हो सकता है, दो सेट पे भी, तो ये सेट ए है, तो इस सेट को छोड़ के बाकी जो बचा, तो बाकी क्या बचा universal set में जो है, यानी जैसे ये पूरा, मतलब ए को छोड़ दीजिए और बाकी सबको सेट कर दीजिए, सेट कर दीजिए, एस एच ए डी वाला सेट कर दीजिए, वो हो जाएगा क्या, ये हो गया ए कॉम्प्लीमेंट का, ठीक है, ये हो गया ए, और उसको छोड़ के पूरा क्या बचा, जो बचा वही हो गया ए कॉम्प्लीमेंट, ठीक। तो ये तो हो गया सारा ऑपरेशन के बारे में, इतना ही हम लोग को ऑपरेशन पढ़ना है क्लास 11th में तत्काल। ऑफकोर्स एडवांस बुक में कुछ और दिया रह सकता है, लेकिन मेन इतना ही है, इसी के बेसिस पे बहुत सारा फार्मूला वगैरह वगैरह बनाया जाता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग जो हमारा लास्ट लेक्चर होगा सेट थ्योरी का, वहाँ हम लोग बात करेंगे कुछ लॉज के बारे में अलजेब्रा का, जो कि सेट पे लागू होता है, कुछ लॉज ऑफ ऑपरेशन, ठीक। तो अभी हम लोग एक छोटा सा क्वेश्चन कर लेते हैं, जिससे जो सारा कंसेप्ट है वो हमारा हो जाए। ये आपको ए दिया हुआ, बी दिया हुआ, सी दिया हुआ, तीनों एलिमेंट, और आपको A minus B, A minus C, A intersection B, A union B और ए कॉम्प्लीमेंट भी हम लोग निकाल ही लेंगे। तो देखिए पहले A minus B, A minus B मतलब वो सारा चीज़ बी को हटा दीजिए, ठीक है, और जो ए में है वो ले लीजिए। अब ऑफकोर्स इसका मतलब ये नहीं है कि सारा ए को, ए को उठा के देख, रख दीजिए, ऐसा नहीं है, ठीक है। पहले देखिए तो क्या क्या कॉमन नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए देखिए पहले इसमें कौन कौन कॉमन है, देखिए 4 नहीं है, 8 नहीं है, ठीक है, ट्वेल्व, ट्वेल्व है, तो 12 को ए से हटा दीजिए पहले, 16 नहीं है, 20 नहीं है, तो आपके पास ए में वो सारा एलिमेंट आ गया, 3 आ गया, 6 आ गया, 12 नहीं आया क्योंकि 12 बी में था वो समझिए खा गया, 15 आ गया, 18 आ गया, 21 आ गया, ये हो गया क्या ए माइनस सी। अब चलिए ए माइनस सी में करते हैं। ए माइनस सी अगेन इसका क्या मतलब है कि वो सारा चीज़ जो ए में होगा और सी में नहीं होगा, मतलब सी को हटा देना है, माइनस मतलब हटा देना है सी को। तो सी को हटाने के लिए पहले देख लेते हैं कुछ कुछ मैच भी कर रहा है क्या, तो यहाँ आपको 2 नहीं है, 4 नहीं है, 6 नहीं है, हाँ 6 है तो 6 तो 6 खा गया, ठीक है, 10 नहीं, 12 को 12 खा गया, ठीक, फोर्टीन नहीं, सिक्सटीन नहीं, तो अब क्या बचा, अब बचा आपके पास ए माइनस सी में, ए में कौन कौन बचा, थ्री बचा, सिक्स नहीं बचा, सिक्स को सी वाला खा गया, ट्वेल्व को भी सी वाला खा गया, तो बचा क्या, फिफ्टीन, एटीन, ट्वेंटी वन, तो ये हो गया ए माइनस सी। ठीक, अब आया है ए इंटरसेक्शन बी, यानी ए और बी में क्या क्या कॉमन है, यानी दोनों में है, तो ए इंटरसेक्शन बी में क्या क्या आ जाएगा, तो दोनों चीज़ तो एक यही है बारह, ट्वेल्व जो है वही, ए यूनियन बी में तो वो सारा चीज़ जो ए में भी है और बी में है, तो लंबा लिस्ट होने वाला है हमारे पास, तीन, चार, छः, आठ, बारह, पंद्रह। अब अगेन ऑर्डर का अगर आपको गड़बड़ भी हो जाता है तो कोई बात नहीं, एटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन लग रहा है इतना ही है, अब तो नहीं लग रहा है कोई छोटा है, तो हाँ ये हो गया ए यूनियन बी। अब ए कॉम्प्लीमेंट मान लीजिए निकालना है, तो ए कॉम्प्लीमेंट कैसे निकलेगा, तो यहाँ पे कोई वैसे universal set के बारे में दिया नहीं हुआ। अगर universal set अगर आ, हम नेचुरल नंबर को ले ले तो इस सबको छोड़ के तो वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, फिर फोर हो जाएगा, ठीक है, फाइव हो जाएगा, तो ये सब जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ए कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ कोई खास दिया हुआ नहीं है, यूनिवर्सल डिस्क्राइब नहीं किया हुआ। जब भी यूनिवर्सल निकालना होगा तो आपको दिया रहेगा कि universal set आपका ये है। ऑफकोर्स universal set कोई बड़ा नहीं दिया रहेगा, छोटा ही दिया रहेगा। चलिए एक क्वेश्चन भी कर लेते हैं जिससे आपको universal set भी पूरा जो अगर कन्फ्यूजन है वो हट जाएगा। तो हमारा जैसे देखिए इस क्वेश्चन में दिया है कि universal set हमारा ये है वन से नाइन तक, ठीक, और ए हमारा टू फोर सिक्स सेट है और बी जो है वो टू थ्री फाइव सेवन है। अब पहला क्वेश्चन है ए कॉम्प्लीमेंट, तो ए कॉम्प्लीमेंट अभी किसके रिस्पेक्ट में निकालेंगे, जो ये हमारा universal set है उसके रिस्पेक्ट में। ए कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, वो सारा चीज़, ठीक है, जो universal set में हो लेकिन ए में नहीं हो। तो ए में क्या क्या है, टू है, फोर है, सिक्स है, एट है, तो टू फोर सिक्स एट को हटा के सब ले लीजिए, यानी वन लेंगे, थ्री लेंगे, फाइव लेंगे, सेवन लेंगे और नाइन लेंगे। उस तरह से बी कॉम्प्लीमेंट, तो बी में से सब हटा दीजिए, ठीक है, बी वाला हटा दीजिए universal set में, तो टू हटा देंगे, थ्री हटा देंगे, फाइव हटा देंगे, सेवन हटा देंगे, तो क्या बचा, वन बचा, थ्री, वन बचा, थ्री नहीं बचा, थ्री इसमें है, तो फिर फोर बच गया, फाइव है ही, तो सिक्स, ठीक है, और सेवन तो है ही इसमें, तो वो नहीं लेंगे, एट नाइन। अब ए यूनियन बी निकालिए और उसका कॉम्प्लीमेंट, तो ये दो स्टेप का क्वेश्चन है। पहले ए यूनियन बी, कभी कभी आपको बोल भी सकता है प्रूफ करो ऐसा ऐसा कुछ, तो पहले आप ये ए यूनियन बी निकालेंगे, तो ए यूनियन बी निकालने के लिए दोनों में जो ए में है और बी में है उसको कलेक्ट कर लेंगे, तो वो बन जाएगा टू, टू दोनों में है, फिर थ्री है इसमें, ठीक है, फिर फोर है, फिर फाइव है, फिर सिक्स है, फिर सेवन है, फिर एट है। यही ना है डिफिनीशन ए यूनियन बी का, या तो ए में हो या तो बी में हो, सबको ले लो। अब इसका कॉम्प्लीमेंट, तो ए यूनियन बी इस पूरे का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, तो two three four five six five six seven eight को छोड़ के सब ले लीजिए, तो क्या हो जाएगा हमारे पास, वन बचेगा इसमें, टू तो नहीं, थ्री भी नहीं, फोर भी नहीं, फाइव भी नहीं, सिक्स भी नहीं, सेवन भी नहीं, एट भी नहीं, कौन बचेगा, नाइन, तो वन नाइन हो गया ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट। अब ए इंटरसेक्शन बी, पहले तो ए इंटरसेक्शन बी निकालना पड़ेगा तब ना उसका कॉम्प्लीमेंट, तो ए इंटरसेक्शन बी, तो ए इंटरसेक्शन बी यानी ए में भी है और बी में, तो वो आपको एक दिख रहा होगा टू, और तो कोई दिख नहीं रहा है, तो ए इंटरसेक्शन बी हो गया टू। अब ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, तो टू को छोड़ के सब, यानी one three four five six seven eight nine, तो ये हो गया आपका सारा क्वेश्चन भी हो गया, पूरा कंसेप्ट भी हो गया। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे laws of algebra of set. चलिए तब तक देखते रहिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।